हेलो फ्रेंड्स, अगले वाले थ्योरम की तरफ चलते हैं। थ्योरम ये है कि A non empty subset A of R. अगर हमारे पास सेट ऑफ रियल नंबर का कोई एक नॉन एम्प्टी सबसेट ए हो, ओके, तो आगे कहना चाह रहा है the set A is N B D of a point P. तो सेट ए जो है नेबरहुड पॉइंट होगा किसी पॉइंट पी का, और पी बिलोंग्स टू are है, यानी पी जो है रियल नंबर है। If and only if condition दे रखी है, if and only if करके, if there exist a positive integer, अगर कोई पॉजिटिव इंटीजर हमको इस प्रकार मिले such that open interval p minus one upon n comma p plus one upon n subset of A. Okay, question ये कहना चाह रहा है, सीधा सीधा बता रहा हूँ मैं आपको कि भाई <clears throat> अगर ए पी का एन बी डी है तो एक ओपन इंटरवल इस प्रकार का मिलता है जिसके लिए p minus one upon n comma p plus one upon n subset of A है। आगे कह रहा है कि अगर p minus one upon n comma p plus one upon n subset of A है तो ए जो है पी का एन बी डी है। Condition if and only if करके है, यानी if and only if का मतलब ये होता है अगर मैं आपका फ्रेंड हूँ, सपोज that अगर मैं आपका फ्रेंड हूँ तो आपकी तरफ से कंडीशन होनी चाहिए आप मेरे फ्रेंड हो। अगर आपकी तरफ से सपोज करता हूँ कि सपोज that आप मेरे फ्रेंड हो तो मेरी तरफ से कंडीशन होनी चाहिए कि मैं आपका फ्रेंड हूँ। इसको बोलता हूँ if and only if. एक चीज़ मैं मानते हुए हुए चलूँगा, दूसरे वाली मैं प्रूफ करूँगा। क्लियर है ना, समझ आती है मेरी बात? तो सबसे पहले मैंने क्या सपोज किया, जो जो मेरे को गिवन है उसके बाद मैं सपोज किया, मेरे को given that given that A is non empty set. जब ए नॉन एम्प्टी है तो जाहिर सी बात है A not is equal to five होगा, and A subset of R, R का सबसेट है। ओके, मैंने सपोज किया, सपोज that suppose that क्या सपोज किया मैंने भाई कि A is neighbourhood point of P, पहले ये सपोज कर लिया। Then we want to prove that then we want to prove that, तब हम लोगों को दिखाना क्या है, then we want To prove that हम लोगों को सीधे ये करना है, अगर एन बी डी है open interval p minus k one upon n comma p plus k one upon n subset होना चाहिए ए का। क्लियर, ये मेरा टारगेट है। नाउ अब देखो बेटा, जब मैंने एन बी डी सपोज करा है तो मैं वहीं से लेकर के चलूँगा एन बी डी की कंडीशन से। मेरे को गिवन है, गिवन that क्या गिवन है, A is non empty and A is N B D of P. Okay, जिसको मैंने सपोज किया है, अर्थात ये मेरे पास गिवन कंडीशन में आ चुका है। अब अगर मान लिया ए एन बी डी का, ए जो है एन बी डी है पी का, अगर <clears throat> ए neighbourhood point है पी का, then by definition then by definition किसकी डेफिनेशन ऑफ एन बी डी, मैंने डायरेक्ट एन बी डी की डेफिनेशन लगाई। There exist, definition होती है there exist a positive integer, क्या होगी भाई, there exist a positive integer epsilon greater than zero such that, condition होती है open interval p minus k epsilon comma p plus k epsilon subset of A. लगा दी डेफिनेशन। अब आगे चलते हैं। नाउ मैंने एक नंबर सपोज किया, जैसे लास्ट थ्योरम के अंदर सपोज किया था, मेरे को पहुंचना है p minus one upon n और p plus one upon n तक पहुंचना है और एप्सिलॉन की हेल्प से पहुंचना है। Now now for given epsilon, यानी एप्सिलॉन के लिए मैंने क्या सपोज किया, we choose या we can always choose a positive integer मैंने एक पॉजिटिव इंटीजर सेलेक्ट किया, ओके, पॉजिटिव इंटीजर, और पॉजिटिव इंटीजर जो है इस प्रकार सेलेक्ट किया ओके, कैसे सेलेक्ट किया? पॉजिटिव इंटीजर सेलेक्ट किया सच that के one upon n less than epsilon हो। अर्थात ध्यान से सुनो, मैंने एक पॉजिटिव इंटीजर लिया जो one upon n less than epsilon है, अर्थात एन मैंने बहुत बड़ा नंबर ले लिया। ठीक, अब सवाल पैदा ये होता है कि सर आपने वन अपॉन एन ही क्यों लिया है? क्वेश्चन के अंदर, थ्योरम के अंदर वन अपॉन एन ही लिया गया है, इसीलिए मैंने वन अपॉन एन ही सेलेक्ट किया है। ओके, अगर एन बहुत बड़ा नंबर है, गौर करो आप, अगर एन बहुत बड़ा नंबर है तो वन अपॉन एन बहुत छोटा सा नंबर होगा। ओके, मैंने नंबर सेलेक्ट कर लिया। अब अगर मैं नंबर सेलेक्ट कर चुका, मेरा टारगेट यहाँ तक पहुँचना है p minus epsilon p plus epsilon तक। ओके, मैंने क्या किया भाई, मैंने इसके दोनों तरफ जो है ना पी ऐड किया, इधर भी पी ऐड किया, इधर भी ऐड किया, एडिंग किया मैंने दोनों तरफ p both side, p both side add करते ही मेरे पास निकल करके आया, इस तरफ तो हुआ p plus के one upon n, less than का निशान है ही, p plus के एप्सिलॉन। मेरे ख्याल से कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। अब नाउ एक कंडीशन तो मेरे पास ही निकल चुकी है। दूसरा देखना बेटा, नाउ मैं वहीं से चलूँगा जहाँ से मैंने सपोज किया था, one upon n less than epsilon है, मैंने दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई किया। ओके, मैं लिख भी रहा हूँ multiply by minus both side. तो जैसे ही मैं माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा, जाहिर सी बात है इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी। यहाँ से निकल करके आएगा माइनस के one upon n greater than minus के एप्सिलॉन। फिर मैंने इसके दोनों तरफ पी ऐड किया, फिर मैंने शॉर्ट में किया ऐड पी बोथ साइड जैसे पहले किया था। क्यों? मेरा टारगेट पी प्लस एप्सिलॉन और पी माइनस एप्सिलॉन तक पहुंचना है, यहाँ पहुंचना है मेरा टारगेट। मैंने वही किया, दोनों तरफ फिर पी ऐड किया, ये निकल करके आया p minus one upon epsilon greater than p minus के एप्सिलॉन। ओके, अब ज़रा दोनों इक्वेशन पर गौर करो। एक इक्वेशन तो मेरी ये है, सपोज that ये सेकंड है, सपोज that ये मेरी इक्वेशन नंबर वन है। देखो बेटा मैं इनको कैसे लिख सकता हूँ, आप यहीं से लिखना शुरू करो। पी माइनस के epsilon less than p minus के one upon n greater than p plus के वन अपॉन एन। ध्यान से देखना है, समझा भी दूंगा। पी प्लस के वन अपॉन एन और ये हुआ पी प्लस के एप्सिलॉन। ध्यान से देखना मैंने कैसे लिखा।
पहली इक्वेशन, और मैं कह भी रहा हूँ by second and first, by equation second and first दोनों का यूज़ किया मैंने। भाई पी माइनस एप्सिलॉन छोटा है, पी माइनस एप्सिलॉन छोटा है p minus one upon n से। अब देखो बेटा p minus one upon n हमेशा छोटा होता है p plus one upon n से। आप एन की वैल्यू चाहे जितनी छोटी ले लो, लेकिन p minus one upon n जो है ना ये हमेशा छोटा होगा p plus one upon n से। क्लियर, समझ आ चुकी है बात। अब p plus one upon n जो है वो पहले से ही छोटा है p plus epsilon से। क्लियर, एक बार फिर बता रहा हूँ, p minus epsilon छोटा है किससे, p minus one upon n से। अब यहाँ सोचो आप, p minus one upon n छोटा है किससे, ये तो छोटा होगा ही होगा यार p plus one upon n से। अब p plus one upon n किससे छोटा है, p plus epsilon से। ओके, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ बेटा, इसको मैं ये लिख सकता हूँ कि p minus के वन अपॉन एन, यहाँ से देखो आप, open interval p minus one upon n comma p plus के वन अपॉन एन, ये p minus one upon n, ध्यान से देखना इतने की बात कर रहा हूँ, p minus one upon n और p plus one upon n किस इंटरवल के अंदर आ रहा है, कौन से इंटरवल के अंदर पहुंच रहा है ये ये सबसेट बन रहा है, यानी ये बीच वाला पोर्शन बन रहा है open interval p minus epsilon comma p plus epsilon का। क्लियर बन रहा है ना, समझ आती है ना मेरी बात? ओके, और अब डेफिनेशन से जो मैं डेफिनेशन लेकर के चल रहा था जरा उस पर भी गौर करो। अगर मैं उसके ऊपर गौर करता हूँ तो वहाँ से ये कंक्लूजन साफ साफ निकला हुआ है डेफिनेशन से कि भाई p minus epsilon और p plus epsilon subset of A है। P minus epsilon p plus epsilon ये किसका सबसेट है, ए का सबसेट है। अर्थात p minus one upon n comma p plus one upon n subset of p minus epsilon p plus epsilon है। अब कैसे है एक बार फिर बता रहा हूँ, यहाँ देखो p minus one upon n p plus one upon n किन दो नंबरों के बीच में आ रहा है, इस नंबर के और इस नंबर के बीच में आ रहा है ना। ओके, अर्थात ये जो सेट है ये इसका सबसेट बन जाएगा। क्लियर। और डेफिनेशन से एन बी डी की डेफिनेशन से ऊपर देखो आप, जो मैंने यहाँ एन बी डी की डेफिनेशन लगाई हुई है, यहाँ मैंने लिखा है कि p minus epsilon p plus epsilon subset of A है। ओके, अब ए देखो, ए अगर बी का सबसेट है, बी सी का सबसेट है, तो जाहिर सी बात है कंक्लूजन निकल ये निकलता है कि ए सी का सबसेट होगा, होगा ना। तो इन दोनों से मेरे पास रिजल्ट क्या निकल करके आएगा भाई, यहाँ से मैं सीधा सीधा ये बोल सकता हूँ कि open interval p minus के one upon n comma p plus के वन अपॉन एन सबसेट है किसका, ए का। पहले यही तो प्रूफ करना था मेरे को, देखो ना आप, देखो क्या प्रूफ करना था, then we want to prove that p minus one upon n p plus one upon n subset of A, यही तो प्रूफ करना था मेरे को। ओके, आगे चलते हैं। अब मैं इसका मतलब क्या निकला, इसका मतलब ये निकल गया कि भाई if A is N B D of P है, अगर है N B D of P अगर है, then ये कंडीशन मेरी वेल वैलिड हो चुकी, open interval p minus के one upon n comma p plus के one upon n subset of A है। क्लियर। अब मैं रिवर्स सपोज करूंगा, कन्वर्स रिजल्ट निकालूंगा। Now suppose that, मैंने क्या सपोज किया आपकी बार, मैंने उल्टा सपोज कर लिया। सपोज that अगर ये कंडीशन वैलिड है कि open interval p minus के one upon n comma p plus के वन अपॉन एन सबसेट है ए का, अगर ऐसा है then proof क्या करना है, we want to prove that we want to prove that we want to prove that A is N B D of P। Okay, यही तो प्रूफ करना है। अब यहाँ आ जाओ बेटा आप, जरा इसको देखो, देखो आप कितने आसानी से प्रूफ निकलेगा। गिवन that मेरे को क्या दिया हुआ है, given that p minus के one upon n comma p plus के one upon n open interval p minus one upon n p plus के वन अपॉन एन सबसेट है ए का। ओके, आप इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से जानते हो बेटा कि अगर p minus one upon n और p plus के वन अपॉन एन सबसेट हो जाए ए का, ओके, कोई ओपन इंटरवल किसी सेट ए का सबसेट हो जाए, रिपीट कर रहा हूँ मैं, अगर कोई ओपन इंटरवल किसी सेट ए का सबसेट हो जाए तो उसके अंदर जो पॉइंट है वो हमेशा एन बी डी होता है। ये डेफिनेशन होती है एन बी डी की। I am repeating my word. अगर कोई ओपन इंटरवल किसी दूसरे सेट ए का सबसेट हो जाए तो उसके अंदर जो पॉइंट होता है, ओके, या वो जो सबसेट जिसका वो सबसेट बनता है, यानी ए जो है वो हमेशा एन बी डी होता है पी का, by the definition of N B D. Okay, तो इसका मतलब क्या निकल कर क्या, इससे सीधा सीधा कंक्लूजन निकलता है कि अगर ये ओपन इंटरवल है, ओपन इंटरवल तो ये है ही, ये तो गिवन है मेरे को, और ये सबसेट है ए का, सो that इससे कंक्लूजन ये निकल निकल करके आया, so that so that by N B D definition Okay, clear. A is an neighbourhood point of P। क्यों? यहाँ से एक चीज़ और भी निकल सकती है। मैं लेकर के चला था one upon n less than epsilon, यहाँ से मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है open interval P minus epsilon comma P plus epsilon subset of A, और ये एन बी डी की डेफिनेशन बनी। जब एन बी डी की डेफिनेशन बनी तो ए एन बी डी बना किसका, पी का, और पी जो है मेरा रियल नंबर है और यही मेरे को प्रूफ करना था। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, डायरेक्टली कमेंट सेक्शन के अंदर जाइए, ओके, और भाई क्वेश्चन पूछिए, I will help you. और हाँ, एक बात और भी, जेड अकेडमी के नाम से मेरा एप्लीकेशन आ चुका है, प्ले स्टोर के ऊपर पड़ा हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं दे दूंगा। तुम में से कोई भी बच्चा जो इंटरेस्टेड है वो जो है उसको डाउनलोड कर सकता है। एक साल का फ्री ऑफ कॉस्ट सब्सक्रिप्शन है। Okay, bye.